ये वीडियो भी मैं उन पत्नियों के खिलाफ बना रही हूँ जिन पत्नियों ने अपने पति का जीना हराम कर रखा है। अगर आपने अपने पति का जीना हराम कर रखा है, झूठे केस कर रखे हैं, तो मेंटेनेंस के नाम पर आपको भी पति से मिलेगा ठेंगा। आप कितना मर्जी जोर लगा लें, जितना मर्जी झूठ बोल लें, जितना मर्जी उल्टे सीधे केस कर लें, जितना मर्जी दिमाग लगा लें, लेकिन अगर आप झूठे केस कर रही हैं तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला ठेंगे के अलावा, क्योंकि आपके झूठे केसों की वजह से ही वो सारी पत्नियां जो आज परेशान हैं, महरूम हैं, एक एक पैसे के लिए, एक एक पाई के लिए, एक एक रोटी के लिए तिल तिल मर रही हैं, वो सभी पत्नियां सिर्फ और सिर्फ आपके झूठ की वजह से। तो प्लीज़ आप झूठ बोलना छोड़ दीजिए, झूठे केसेस करना छोड़ दीजिए और उन औरतों के बारे में सोचिए जिनको एक पल की चैन नहीं मिलता। मेरे एक सब्सक्राइबर ने स्वीडन से मुझसे सवाल पूछा है कि पत्नियां पति के ऊपर मेंटेनेंस का केस दायर करती हैं, लेकिन बहुत सारी परिस्थितियों में ऐसा होता है कि पत्नियां झूठा केस किया करती हैं, तो अगर वो झूठा केस करती हैं तो किन किन सूरतों में पति खर्चा देने से बच सकते हैं। इसी तरह से मेरे एक और सब्सक्राइबर ने युगांडा से मुझसे सवाल पूछा है, राकेश पूनिया जी ने, कि उनकी पत्नी ने उनके खिलाफ झूठे केस कर दिए हैं। वो और उनका परिवार अपनी पत्नी से, अपनी बहू से बहुत प्यार किया करता था, लेकिन पत्नी अजीब व्यवहार किया करती थी, हठी स्वभाव की थी और उस हठी स्वभाव के चलते चलते उसने झूठे केस कर दिए, 125 का भी मेंटेनेंस का केस कर दिया, जबकि वो लाख रुपया महीना कमा रही है। जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझसे बार-बार एक ही सवाल पूछते हैं कि ऐसा क्या किया जाए कि अगर उनकी पत्नी झूठे केस कर रही है तो किन-किन परिस्थितियों में पति अपनी पत्नी को खर्चा देने से बच सकते हैं। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इसी तरह की लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब देखिए, पति के ऊपर पत्नी ने खर्चे का केस दायर कर दिया। अब अगर खर्चे का केस दायर किया है तो कानून ये कहता है कि अगर आप ब्याहता पत्नी हैं तो आपके पति को आपको खर्चा देना ही होगा, लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि आप गलत केस लगाएं। <laughs> खैर, आपने केस दायर कर दिया। अब आपके पति के पास समन्स पहुंचे। समन्स आने के बाद आपकी केस की कॉपी भी आपके पतिदेव के सामने पहुंची। यहाँ अगर उनको अपने आप को, अपनी पत्नी को खर्चा देने से बचाना है तो सबसे पहला जो मेन ग्राउंड उनको ढूंढना है, अनरीजनेबल ग्राउंड की अनरीजनेबल तरह से आप बिना किसी कारण के अपनी मर्जी से अपने पति से अलग हो गई। कोई कारण नहीं था, कोई रीज़न नहीं था, बिना किसी कारण के आप अपने मायके में चली गई या आप किसी और जगह पर जाकर के रहने लग गई। आपको अपना कारण बताना होगा पत्नी को कि आप अलग क्यों गई हैं। आपको सबूत दिखाने होंगे कोर्ट में। सिर्फ ये कह देने भर से कि मेरे पति ने ऐसे ऐसे मेरे साथ गलत किया तो मैं चली गई, इट्स नॉट डन। इसी तरह से पति को भी कारण दिखाने होंगे कि कैसे वो ये कह रहे हैं कि वो अपनी मर्जी से एवं ही मायके में जाकर के बैठ गई। ये था आपका पहला ग्राउंड, जिस ग्राउंड को अगर आप साबित कर पाते हैं पति देव तो आप खर्चा देने से बच सकते हैं। और अगर आप साबित नहीं कर पाते हैं, सिर्फ झूठ बोल रहे हैं अपने आप को पत्नी को खर्चा देने से बचने के हिसाब से, तो पत्नी को खर्चा देने से आप नहीं बच पाएंगे। ये तो था आपका पहला ग्राउंड, अनरीजनेबल तरीके से आपकी पत्नी ने अगर आपको छोड़ दिया। दूसरा तरीका, अवैध संबंध या एडल्ट्री। समझते हैं कि बहुत बार ऐसा देखने में आता है कि पत्नियां इस शादी के चलते चलते उन पुराने मित्रों से, उन पुराने दोस्तों के साथ दोस्ती बढ़ा लिया करती हैं और आपको पति होने के नाते बर्दाश्त नहीं होता कि आपकी पत्नी किसी और के साथ संबंधों में हो। अगर ऐसा हो रहा है तो आप अपनी पत्नी को खर्चा देने से बच सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी आपको साबित करना होगा, सिर्फ कहने भर से नहीं होता। अगर आप साबित कर पाए तो आप खर्चा देने से बच सकते हैं और अगर आप साबित नहीं कर पाए तो आपको खर्चा देना पड़ सकता है। तीसरा ग्राउंड, आपकी पत्नी कॉम्पिटेंट एनफ है, यानी कि वो एजुकेशनली बहुत साउंड हैं, उन्होंने एमबीए किया हुआ है या शी इज़ अ डॉक्टर और अ लॉयर और या फिर कोई इंजीनियर, मतलब इस तरह की हायर स्टडीज़ की हुई हैं कि उन हायर स्टडीज़ के बाद वो आराम से अपना गुजारा चला सकती हैं, लेकिन जानबूझ करके वो आपको परेशान करने के इरादे से नौकरी नहीं कर रही हैं, तो आप उनको खर्चा देने से बच सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी आपको साबित करना होगा कोर्ट में, उनके एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में दिखाने होंगे, जज साहब को कन्विंस करना होगा that your wife is competent enough to earn. अगला ग्राउंड है कि आपकी पत्नी आपसे ज़्यादा कमाती है। उदाहरण के तौर पर आप पचास हज़ार रुपया कमाते हैं या नहीं कमाते, और उधर आपकी पत्नी अस्सी हज़ार रुपया कमाती है, एक लाख रुपया कमाती है, जो कि अपने भरण पोषण के लिए पूरा है, सही अमाउंट है कि वो अपनी भरण पोषण ठीक से कर सके। उसके बावजूद भी अगर वो खर्चे का केस कोर्ट में दायर किया करती है तो आप मान करके ये चलिएगा कि आप खर्चा देने से बच सकते हैं बहुत ही आसानी से। आपको सिर्फ करना क्या होगा कि वो कहाँ पर नौकरी करती है और वो कितना कमा रही है, ज़्यादा कमा रही है आपसे, ये डॉक्यूमेंट्स आपको कोर्ट में प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। अगर आप डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में दिखा देते हैं तो आप खर्चा देने से बच सकते हैं, और आप सिर्फ मुंह से कह भर रहे हैं लेकिन ऐसा कोई डॉक्यूमेंट आप कोर्ट में नहीं लगा रहे तो आप नहीं बच पाएंगे। तो ये थे आपके चार ऐसे कारण जहां पर आप अपनी पत्नी को खर्चा देने से बच सकते हैं। इसके अलावा एक और कारण भी हो सकता है कि आप दोनों के बीच में आपसी सहमति हुई और उस आपसी सहमति के दौरान आप दोनों ने एक दूसरे से अलग रहना ठान लिया। आपकी पत्नी ने अपने जो राइट्स थे आपसे मेंटेनेंस पाने के वो छोड़ दिए और उन्होंने एक रिटन एग्रीमेंट बना लिया और उस रिटन एग्रीमेंट में एक शर्त लिखी गई कि मैं so and so, wife of so and so, resident of so and so, खुद स्वयं अपने आप से, अपनी मर्जी से हम दोनों पति पत्नी आपसी सहमति से आज अलग हो रहे हैं और मैं ये भी वायदा करती हूँ या मैं ये जो हक है पति से पैसा लेने का वो मैं छोड़ती हूँ, मुझे अपने पति से कुछ नहीं चाहिए। अगर इस तरह की कोई भी आपने शर्तें लिखी हुई हैं उसके बाद आप कोर्ट में खर्चे का केस नहीं दायर कर सकती। लेकिन यहाँ पर भी अगर आपने खर्चे का केस दायर कर दिया है और आपके पति ने ये डॉक्यूमेंट, ये रिटन डॉक्यूमेंट कोर्ट के अंदर जमा कर दिया है तो this is more than enough, आप बच जाएंगे अपनी पत्नी को खर्चा देने से। लेकिन हाँ, अगर आपके पास ये रिटन एग्रीमेंट नहीं है, आप सिर्फ मुंह से कह रहे हो, कुछ नहीं होने वाला, फिर तो आपको अपनी पत्नी को खर्चा देना ही पड़ेगा। ये वो कारण हैं जिनकी वजह से आप अपनी पत्नी को खर्चा देने से बच सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे और छोटे-छोटे कारण हो सकते हैं कि जब आप अपनी पत्नी से खर्चा देने में बच सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपकी पति ने सेक्शन 9 का केस किया, उनको section 9 restitution of conjugal rights की डिक्री भी मिल गई और उस डिक्री को मिलने की इत्तला भी आपको दे दी गई। उसके बावजूद भी अगर आप अपने पति को नहीं ज्वाइन कर रही हैं तो यहाँ पर भी आपके पति खर्चा देने से आपको बच सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से पति तो खर्चा देने से बचने के कारण ढूंढ ही सकते हैं, साथ ही साथ पत्नी भी उन सभी कारणों को अच्छी तरह से सुन करके अपने केस में लागू कर सकती हैं कि वो ये गलती ना करें कि उनका पति इसका लाभ उठाए। तो आप पहले से ही तैयारी करके अपना मेंटेनेंस का केस तगड़ा फाइल करें कोर्ट के अंदर।
मुझे पूरा विश्वास है कि आजकल जो मैं ये मेंटेनेंस के ऊपर स्पेशल सीरीज चला रही हूँ, आप सभी पति भी, आप सभी पत्नियां भी इसका भरपूर लाभ उठा रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा और आपको बहुत अच्छी तरह से ये जानकारी प्राप्त हो गई होगी कि वो कौन-कौन से कारण हैं कि आप अपनी पत्नी को खर्चा देने से बच सकते हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.